Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. अक्सर बच्चों को Addition Subtraction में प्रॉब्लम आती है और साइंस नेगेटिव कैसे यूज़ करने हैं, पॉजिटिव साइंस कैसे यूज़ करने हैं, या इस तरह की जो आपको प्रॉब्लम्स नज़र आ रही हैं स्क्रीन पे, तो अक्सर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि इनका आंसर क्या होगा, कैसे इनको सॉल्व करना है। तो आज के Lecture में हम पॉजिटिव टर्म्स को ऐड करना सीखेंगे, नेगेटिव्स को, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव हो, और फाइनली इस तरह के क्वेश्चंस किस तरह से ईजिली सॉल्व किए जाते हैं, तो ये आज हम सीखेंगे। बड़े ध्यान से और पूरा Lecture अटेंड कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले एक सिंपल सा रूल पढ़ते हैं। मैं दो यहाँ पर पॉइंट्स नोट कर रहा हूँ, Same Sign और दूसरा Different Sign. इसी में ही बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। Same Sign मतलब जैसे कि आपने एक टेन है मान लीजिए, एक फाइव है। देखो टेन भी पॉजिटिव, फाइव भी पॉजिटिव, दोनों पॉजिटिव हैं तो टेन और फाइव को ऐड करिए, क्या बनेगा, फिफ्टीन बनेगा। और देखिए फिफ्टीन भी पॉजिटिव है और ये हमने पहले ही किया हुआ है, बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं, टेन प्लस फाइव इज फिफ्टीन। अब इसको एनालाइज करने की ज़रूरत है। अच्छा, टेन और फाइव दोनों पॉजिटिव साइन के हैं, मेरा फाइनल आंसर भी पॉजिटिव आता है। लेकिन अगर मान लो दोनों नेगेटिव होते, एक यही रूल है, अब ऐड कर रहा हूं यहां पर, टेन भी नेगेटिव है, फाइव भी नेगेटिव है, अगर दोनों नेगेटिव है ना तो भी क्या करना है, ऐड करना है। ये पॉइंट अब नोट कर लीजिए, क्या करना है हमने, ऐड करना है। Same Sign है तो ऐड होगा, टेन और फाइव फिफ्टीन भी बनेगा और नेगेटिव का भी बनेगा। ये छोटा सा रूल याद रख लीजिए, दोनों Same Sign के हैं तो Addition हो गई, चाहे वो दोनों पॉजिटिव हो चाहे दोनों नेगेटिव हो, Addition होगी और फाइनल आंसर का साइन भी वही होगा। नेगेटिव को ऐड कर रहे हो तो नेगेटिव ही आंसर आएगा, पॉजिटिव थोड़ा आ जाएगा। अगर Different Sign हो, Different Sign का मतलब इन्हीं वैल्यूज को ही ले लेते हैं, मान लो माइनस टेन प्लस फाइव है। अब देखो एक नेगेटिव एक पॉजिटिव अगर है तो क्या होगी, Subtraction होगी। ये मैं यहां पर पहले ही लिख देता हूं, तब क्या होगी, Subtraction होगी, आपको सब्ट्रैक्ट करना होगा। बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, टेन में से फाइव माइनस कर दीजिए, फाइव आएगा। सवाल तो ये उठता है ये फाइव पॉजिटिव या नेगेटिव, जो बड़ी वैल्यू है, देखो जो बड़ी वैल्यू है प्रभाव उसी का रहेगा, इफेक्ट उसी का रहेगा। टेन बड़ी वैल्यू ना वो नेगेटिव है तो नेगेटिविटी ज़्यादा है, यहाँ पर नेगेटिव आंसर आएगा। और अगर आपके पास इस तरह से होता फाइव माइनस टेन, एक ही बात है ये, बोथ आर सेम, बस नेगेटिव टर्म बाद में लिखी हुई है। तो फाइव माइनस टेन भी अगर होता तो भी आंसर माइनस फाइव ही होता। रूल सेम है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू माइनस कर दो। टेन में से फाइव माइनस किया फाइव, बड़ी वैल्यू नेगेटिव है ना तो नेगेटिव आंसर ही आएगा। आप ये रूल अब ध्यान से देख लीजिए बस, जब भी आपने क्वेश्चंस करने हैं आपने यही देखना है सेम साइन आ रहा है या डिफरेंट साइन आ रहा है। अभी देखो कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं, इस तरफ में सेम साइन वाले एग्जाम्पल करते हैं। मान लीजिए ऐसा होता minus five minus seven minus three. अब देखिए तीनों नेगेटिव हैं, तीनों नेगेटिव हैं, तीनों ऐड हो जाएंगे। Seven plus three ten, ten plus five fifteen, ये देखिए जी negative fifteen, right. Same sign हो तो बस ऐड करना है। अब इसी को मैं अगर बात करूं कि twelve plus three plus five, तीनों पॉजिटिव हैं, ट्वेंटी आंसर ऐड करके देख लीजिए। नेगेटिव में अगर minus eleven minus eleven minus ten हो तो भी ऐड ही होगा। Eleven and eleven twenty two, twenty two में टेन ऐड करेंगे थर्टी टू, लेकिन नेगेटिव का, क्योंकि सारे नेगेटिव हैं। सब्ट्रैक्शन वाली साइड चलते हैं। मान लीजिए ऐसा आ जाता है minus twenty five plus eleven, तो अब आपको समझ आ रहा है एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है, करना तो सब्ट्रैक्ट पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। ट्वेंटी फाइव में से इलेवन माइनस कर दीजिए फोर्टीन, लेकिन बड़ी वैल्यू नेगेटिव है ना, नेगेटिव फोर्टीन आंसर होगा। याद ही यही रखना है। और अगर यही मेरे पास ऐसा होता माइनस सेवन प्लस इलेवन, तो अब इलेवन में से सेवन माइनस करोगे, एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है तो फोर आएगा। अब बड़ी वैल्यू पॉजिटिव है तो आंसर भी पॉजिटिव फोर आएगा। बस यही करना है, कोई मुश्किल काम नहीं है। अब हम आगे फोर टर्म्स वाले क्वेश्चंस पे चलते हैं जो आपने इस वीडियो के स्टार्टिंग में देखे थे। चलिए स्टार्ट करते हैं। ध्यान से देखिए, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है minus three plus five minus six minus eight. जो रूल हमने पढ़े हैं सभी वही रूल यूज होंगे। ध्यान से देखो, इस तरह के क्वेश्चंस में जब कुछ टर्म्स पॉजिटिव कुछ टर्म्स नेगेटिव हों तो ईजिली आप क्या कर सकते हैं, पहले तो टर्म्स को इंटरचेंज कर दो, पॉजिटिव टर्म्स इकट्ठी कर दो, नेगेटिव अलग कर दो। जैसे कि मैं फाइव को पहले लिख दूं माइनस थ्री को बाद में लिख दूँ, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इसमें ऐसा करने से आपका क्वेश्चन बहुत इजी हो जाएगा। क्यों इजी हो जाएगा? अब पॉजिटिव टर्म तो एक ही है मेरे पास, ये जो नेगेटिव्स हैं अभी आज पढ़ा ना, नेगेटिव वाले ऐड हो जाते हैं, तो इनको ऐड कर दीजिए। एट, एट और सिक्स फोर्टीन, फोर्टीन में थ्री ऐड करेंगे सेवनटीन, लेकिन नेगेटिव है ना, सारे नेगेटिव वाले इकट्ठे कर दिए। अब रूल पढ़ लिया हमने, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव हो तो क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। सेवनटीन में से फाइव सब्ट्रैक्ट कर दो, क्या होगा, ट्वेल्व होगा। अब सेवनटीन नेगेटिव है तो नेगेटिव ट्वेल्व आपका इस क्वेश्चन का आंसर होगा, राइट। और पढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है minus forty five plus eighty nine minus twenty three minus seven. अब इसमें भी ऐसा ही कुछ करना है। एटी नाइन सबसे पहले लिख लेते हैं, चलो पॉजिटिव वैल्यू है, नेगेटिव्स एक साथ कर देते हैं, क्या बनेगा देखिए ट्वेंटी थ्री एंड सेवन थर्टी होता है, थर्टी में फोर्टी फाइव ऐड करेंगे तो सेवेंटी फाइव, और वो भी नेगेटिव के, बहुत इजी बन गया। एटी नाइन में से सेवेंटी फाइव सब्ट्रैक्ट करिए फोर्टीन, राइट। तो इस तरह से टर्म्स को आप इंटरचेंज कर सकते हैं। मेन क्या बताना चाहता हूं मैं कि पॉजिटिव को अलग ऐड करना है, नेगेटिव को अलग ऐड करना है। अब ये एक और क्वेश्चन और करते हैं, उसमें और क्लैरिटी होगी। जैसे twenty three minus seventy five plus seven minus nine. अब देखो इसमें दो टर्म पॉजिटिव है, दो नेगेटिव है, तो आप क्या करें, पॉजिटिव टर्म्स पहले लिख लो, नेगेटिव टर्म्स बाद में लिख लो, खुद क्लैरिटी हो जाएगी कि ट्वेंटी थ्री में सेवन ऐड करना है थर्टी, सेवेंटी फाइव में नाइन ऐड करोगे तो एटी फोर, नेगेटिव्स को ऐड करोगे तो नेगेटिव, पॉजिटिव को ऐड करोगे तो पॉजिटिव। अब एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है, तो एटी फोर में से थर्टी सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा, फिफ्टी फोर, लेकिन ये बड़ी वैल्यू नेगेटिव है ना, तो नेगेटिव आंसर आएगा। लास्ट क्वेश्चन आज का करते हैं, ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए seven minus ten plus eleven minus five है, और एक टर्म ऐड कर देते हैं, चलिए प्लस एट भी ऐड कर देते हैं। रूल सेम रहेगा ना कि पॉजिटिव टर्म्स को आप पहले लिख लो, नेगेटिव टर्म्स को बाद में लिख लो, बात तो इतनी है, उसके बाद तो कुछ भी नहीं है। इनको ऐड कर दीजिए, इलेवन में सेवन ऐड करोगे तो इलेवन प्लस सेवन एटीन, एटीन में एट ऐड करेंगे ट्वेंटी सिक्स, टेन और फाइव ऐड कर दो फिफ्टीन, अब क्या करना है, 26 में से 15 माइनस ही करना है ना, क्या आएगा, 11 आएगा, तो बस 11 आंसर है। तो आई होप आज के Lecture का हमारा जो एम था कि पॉजिटिव नेगेटिव टर्म्स को Addition Subtraction ये सब करना, कैलकुलेट करना, इवेल्युएट करना, ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा और अब नेगेटिव पॉजिटिव में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.